हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आज आप लोगों का ITI परीक्षा 2020 को लेकर एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है, जो कि मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि फ्रेंड्स आप लोगों का ITI का जो परीक्षा है वो कब लिया जाएगा। और फ्रेंड्स आप लोगों का एग्ज़ाम सेंटर को लेकर भी बहुत बड़ी खबर आई हुई है, क्योंकि आप लोगों का ITI का परीक्षा बहुत जल्द कराया जाएगा और इसका जो आप लोगों का सेंटर बन रहा है वो भी आप लोगों का यहाँ पर आदेश जारी हो चुका है। ठीक है, तो आप लोगों का परीक्षा कब होगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों का ITI first year, ITI second year का जो आप लोगों का एग्ज़ाम होना है वो आपका online सीबीटी के माध्यम से आप लोगों का एग्ज़ाम होना है, जबकि आप लोगों का सेमेस्टर और बैक परीक्षा के स्टूडेंट का जो एग्ज़ाम होना है उनका पहले की तरह ऑफलाइन माध्यम से उनका ओ एम आर सीट के माध्यम से उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। ठीक है, बाकी फ्रेंड्स आपका कमेंट बॉक्स बहुत कमेंट में आ रहा था कि सर बताइए कि ITI का परीक्षा कब होगा, जिनका 2019 से लेकर 2021 सत्र में एडमिशन हुआ है और उनका जो कोर्स है वो दो साल का है, तो इनका एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि इनका एग्ज़ाम के लिए भी कोई नोटिस नहीं आ रहा है, तो इनको भी मैं आपको बताऊं कि आप लोगों का परीक्षा कब होगा। तो फ्रेंड्स फाइनली आप लोगों को वीडियो को कंप्लीट और ध्यान से देखना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे फटाफट एक लाइक कर लें, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे फटाफट सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, आप लोग को उसे दबा घंटे वाले आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना है। और फ्रेंड्स आप तक ITI जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स फाइनली मैं आप लोगों को एक न्यूज़ पर कटिंग के माध्यम से आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो कि फ्रेंड्स यह जो आप लोगों का न्यूज़पेपर है ये आज का आया हुआ है। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे दिया गया है आप लोगों का इस न्यूज़पेपर में कि ITI इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट आप लोगों का ITI की परीक्षाएं होगी ऑनलाइन। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का जितने भी छात्रों का ITI फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनका यहाँ पर जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन होगा 2020 का, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों का नोटिस भी जारी हो चुका था डीजीटी का कि आप लोगों का जो परीक्षाएं होंगी वो ऑनलाइन सीबीटी के माध्यम से ली जाएंगी। बट आप लोगों का सेमेस्टर और बैक परीक्षा के स्टूडेंट का जो एग्ज़ाम होगा वो पहले की तरह ऑफलाइन ओ एम आर के सीट के माध्यम से आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाएगा। बट यहाँ पर आप लोगों का एक और नोटिस जारी हुआ था कि आप लोगों का जैसे आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग और ट्रेड प्रैक्टिकल का आप लोगों का एग्जाम हुआ है सेल्फ सेंटर के माध्यम से, ऑफलाइन माध्यम से, तो सेम उसी प्रकार आप लोगों का बस सीबीटी के माध्यम से एग्जाम लिया जाएगा और आपका सेल्फ सेंटर के माध्यम से एग्जाम लिया जाएगा। ठीक है, बाकी फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देख पा दिया गया है ITI की परीक्षाएं होगी ऑनलाइन, तो ये आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये बरेली का न्यूज़पेपर है जो कि आज का और आपका इसमें दिया गया है राजकीय और निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों ITI. जैसा कि आप लोगों का ITI चाहे आपका गवर्नमेंट ITI हो चाहे आपका प्राइवेट ITI हो, यहाँ पर आप लोगों का बात हो रहा है कि आप लोगों का गवर्नमेंट ITI और प्राइवेट ITI की परीक्षा का, कि आप लोगों का ITI छात्रों का अगर कोर्स जो है वो दो साल का है और उनका जो बोर्ड है वो एनसीवीटी द्वारा है, तो उनका एग्ज़ाम कब होगा उसी के बारे में आप लोगों का यहाँ पर दिया गया है। में वार्षिक परीक्षा का पैटर्न बदला गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का ITI चाहे गवर्नमेंट हो चाहे आप लोगों का प्राइवेट ITI है, तो आप लोगों का जो वार्षिक परीक्षा का शेड्यूल है, जो आपका पैटर्न है वो बदल दिया गया है। क्योंकि आप लोगों का जो परीक्षा है पहले ऑफलाइन होता था, अब आप लोगों का एग्जाम जो है वो online माध्यम से सीबीटी के माध्यम से लिया जाएगा। यही आप लोगों का पैटर्न है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं बाकी पेपर अब ऑफलाइन के बजाय online होंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का अब जो परीक्षा होगा वो आपका ऑफलाइन नहीं लिया जाएगा, अब आप लोगों का online लिया जाएगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। और इसमें आप लोगों का परीक्षा का तिथि भी बताया गया है कि परीक्षा का तिथि अभी तय नहीं हुई है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का जो इंतज़ार है ITI exam को लेकर वो भी मुझे पता है कि आप लोग बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं और यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो भी देखकर थक चुके हैं कि आप लोगों का एग्ज़ाम कब होगा। तो फ्रेंड्स फाइनली आप लोग यहाँ पर देख पा दिया गया है परीक्षा का तिथि अभी तय नहीं हुई है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का अभी डेट ऐसा कोई नहीं आया है कि आप लोगों का परीक्षा इस दिन लिया जाएगा। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, लेकिन परीक्षा केंद्रों की सूची जारी कर तैयारी पूरी करने के निर्देश दिए गए हैं। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर परीक्षा केंद्रों की सूची जारी करने की तैयारी पूरी करने का भी डीजीटी का आदेश आ चुका है। और फ्रेंड डीजीटी भी परेशान है कि आप लोगों का जो परीक्षा है वो बहुत जल्द करवा दिया जाए, क्योंकि ऐसे में आप लोगों का जो ITI का कोर्स है वो दो साल का है। तो ऐसे में अगर आप लोगों का एग्ज़ाम जो है लेट होता रहा तो आप लोगों का तीन साल होने में आपका तनिक भी देरी नहीं लगेगा, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे दिया गया है, इस बाबत सोमवार को राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद ने सभी केंद्रों के लिए पत्र भेजा है कि आप लोगों का जो ITI संस्थान है वो अपना सेंटर बनाकर डीजीटी को सौंप दे, ठीक है। बाकी आप लोग यहाँ पर देख पा रहे ITI के तीन पेपरों का कार्यक्रम जारी कर तेईस नवंबर से ऑफलाइन परीक्षाएं करा दी थी। जैसा कि आप लोगों का पहले आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग और ट्रेड प्रैक्टिकल का जो आप लोगों का एग्जाम है वो पहले की तरह सेल्फ सेंटर के माध्यम से आप लोगों का ऑफलाइन माध्यम से आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग और ट्रेड प्रैक्टिकल का आप लोगों का जो एग्जाम है वो आप लोगों का करा दिया गया है। और आप लोगों का सीबीटी का जो परीक्षा है वो आप लोगों का trade theory, workshop calculation and science और फर्स्ट ईयर के लिए आप लोगों का एम्प्लॉयबिलिटी स्किल आप लोगों को परीक्षा भी लेना बाकी है। जो कि फ्रेंड्स आप लोगों का जो इंजीनियरिंग ड्राइंग का पेपर हुआ है वो आपका फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का भी ऑफलाइन माध्यम से ही हुआ है और आपका सेमेस्टर और बैक परीक्षा का एग्जाम भी ऑफलाइन माध्यम से हुआ है। जबकि आप लोगों का trade theory, workshop calculation and science का सेमेस्टर और बैक परीक्षा का ऑफलाइन ओएमआर सीट के माध्यम से लिया जाएगा। जबकि आप लोगों का फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का workshop calculation and science trade theory का exam online माध्यम से सीबीटी के माध्यम से ली जाएगी। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे दिया गया है, इस बीच तय हुआ कि इसके बाद के पेपरों की परीक्षा पूरी तरह ऑनलाइन होगी। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कुछ डिस्ट्रिक्ट और स्टेट में आप लोगों का जो सेंटर है एग्जाम का वो यहाँ पर बन गया है, बट आपका भी डेट का कोई अता पता नहीं है कि आपका exam kab hoga. और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं बरेली, आगरा, आजमगढ़, कानपुर, प्रयागराज, मुरादाबाद, बनारस, कानपुर, उन्नाव, हापुड़, जौनपुर और आपका गौतम बुद्ध नगर, बलरामपुर, रामपुर, अमरोहा, इटावा में केंद्र बनाए गए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोगों का यहाँ पर केंद्र परीक्षा केंद्र बनाया गया है। और फ्रेंड्स आप लोगों का भी केंद्र बना हुआ है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि आपके यहाँ का भी बन गया है सेंटर। तो फ्रेंड्स आप लोग कौन-कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, ताकि आपके स्टेट का भी नोटिस आता है तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से आपको बता सकूं और आपको जानकारी मालूम हो जाए। तो फ्रेंड्स आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि यह जो नोटिस आप लोगों का आया हुआ है ये ITI परीक्षा को लेकर आया हुआ है और सभी स्टूडेंट को मालूम है कि उनका अभी परीक्षा का डेट शीट जारी नहीं हुआ है। उनको कन्फ्यूजन हो रहा था कि उनका जो परीक्षा होगा वो चार या ग्यारह तारीख को उनका exam लिया जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि आप लोग इसे इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट को मालूम है कि आप लोगों का भी परीक्षा का तिथि नहीं आया है, क्योंकि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि आप लोगों का साफ साफ वर्ड में लिखा गया है कि आप लोगों का परीक्षा का तिथि अभी तय नहीं हुआ है। ठीक है, तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा, आप लोग इसे एक लाइक कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।